सावनेर तहसील के खापा पुलिस स्टेशन अंतर्गत एक सैंतालीस वर्षीय युवक की लाश सड़ी गली अवस्था में मिलने से हड़कंप मच गया है। बता दें कि मृतक प्रॉपर्टी डीलर होने की पुष्टि हुई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार खापा पुलिस स्टेशन अंतर्गत बड़े गांव महाराकुंड मार्ग पर नाले के करीब एक अज्ञात शव सड़ी गली अवस्था में पड़ा होने की जानकारी थानेदार अजय मानकर को प्राप्त होते ही वे दलबल के साथ घटनास्थल पहुंचकर शिनाख्त कर शव को शव विच्छेदन हेतु nagpur मेडिकल रवाना कर आगे की जांच में खापा पुलिस जुट गई है। उस घटना की तेजी से जांच करने में पता चला कि एक शव nagpur अजनी निवासी प्रदीप जनार्दन बागड़े होने की पुष्टि अजनी थाने में सोलह सितंबर को दर्ज गुमशुदा रिपोर्ट के आधार पर हुई। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक प्रदीप प्रॉपर्टी डीलिंग का कार्य करता था। उसके परिजनों ने nagpur के अजनी थाने में सोलह सितंबर को उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखाई थी। शायद प्रॉपर्टी डीलिंग के चलते उसकी हत्या कर उसका शव खापा थाना अंतर्गत बड़ेगांव महाराकुंड के जंगल में लाकर फेंकी गई, ऐसा अंदाज लगाया जा रहा है। थानेदार अजय मानकर ने अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू की है। घटनास्थल पर पड़ा शव सड़ी गली व इतना विक्षिप्त था तथा शरीर से उठने वाली दुर्गंधी तथा निकलने वाली इल्लियों के कारण शव को लाना ले जाना तो दूर, कोई हाथ लगाने को भी तैयार न था। ऐसे में थानेदार मानकर ने सावनेर के समाजसेवी हितेश बंसोड़ से संपर्क कर उनसे मदद की गुहार करने पर हितेश बंसोड़ अपनी एम्बुलेंस तथा सहयोगी के साथ घटनास्थल पहुंचकर अपने साथी एवं पुलिसकर्मियों की मदद से शव को शव विच्छेदन हेतु nagpur रवाना करने में सहयोग कर सच्ची समाज सेवा का परिचय दिया। यह पहला अवसर नहीं जब हितेश बंसोड़ ने पुलिस प्रशासन की मदद की है। वे हमेशा ही रास्ते पर हुए एक्सीडेंट तथा हर संभव मदद हेतु हमेशा ही मदद के लिए तत्पर रहते हैं। बीसीएन न्यूज के लिए सावनेर से संवाददाता की रिपोर्ट।